Hello guys, welcome back to our channel. My name is Sonam Chauhan. तो आज के हमारे क्लास का टॉपिक है Thomas Hill Green. I hope उससे पहले वाले सारे टॉपिक आपकी क्लियर आउट हो चुके होंगे, लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट, प्रॉब्लम, कोई भी ऐसी परेशानी है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग बता सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले भाई वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, शेयर ज़रूर कर देना और सब्सक्राइब नहीं किया तो please do subscribe, bell icon को प्रेस ज़रूर कर लेना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। क्योंकि सब्सक्राइब जब आप लोग नहीं करते हैं तो वीडियो ज़्यादा आती है, उसका नोटिफिकेशन जब आप तक नहीं पहुंच पाता है फिर आप कहते हैं कमेंट में करके कि मैम इसकी तो वीडियोज़ नहीं मिली, जबकि बहुत सारी ऐसी वीडियोज़ है जो हम पहले से अवेलेबल करा चुके होते हैं लेकिन कुछ बच्चों को वो नहीं मिल पाती है। तो इसके लिए सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, सब्सक्राइब के बाद में बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लेना, ये नोटिफिकेशन के लिए होता है, ठीक है। कुछ डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगे, जैसे सोशल मीडिया हैंडल्स के, इंस्टाग्राम में जाकर के फॉलो ज़रूर कर लेना क्योंकि वहाँ भी रील्स या स्टोरी के ज़रिए हम लगातार अपडेट डालते रहते हैं। तो चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ग्रीन का जन्म यॉर्कशायर के बर्किन नामक स्थान पर 1836 में एक मिडिल फैमिली के पादरी परिवार में हुआ था। उनके जो पिता थे वो इंजिलवादी संप्रदाय के बहुत बड़े अनुयायी थे और ग्रीन पर अपने पिता के नैतिक और धार्मिक विश्वासों का काफ़ी डीपेस्ट इफेक्ट देखने को मिलता है, ठीक है। क्योंकि देखिए फादर जैसे होंगे उसका प्रभाव सबसे पहले उनके बच्चे पर ज़रूर पड़ता है, ठीक। वो सोसाइटी में बाद में निकलता है, उसका प्रभाव उसके ऊपर बाद में पड़ता है, लेकिन सबसे पहले उसके फैमिली के फैमिली का जो प्रभाव होता है वो उसके ऊपर ज़्यादा पड़ता है। तो ग्रीन के ऊपर उनके पिता के जो मॉरल मतलब जो मॉरलिटी थी, जो उनके धर्म को लेकर के जो उनका बिलीव्स था, उनका काफ़ी ज़्यादा गहरा गहरा प्रभाव उसके ऊपर देखने को मिलता है। उसके स्टार्टिंग जो प्राइमरी एजुकेशन थी वो घर से ही कंप्लीट होती है। उसके बाद पाँच साल के लिए वो रुग्बी में विद्या यानी कि स्टडी करने के लिए वो चले जाते हैं। इसके बाद अट्ठारह सौ पचपन में उसने ऑक्सफोर्ड के बेलियोल कॉलेज से हायर एजुकेशन में एडमिशन लिया। उसके बाद वहाँ से उसकी वो जो हायर एजुकेशन है, ग्रेजुएशन कंप्लीट होती है। वहाँ उसका संपर्क जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा फेमस विद्वान और फिलोसफर बेंजामिन जॉवेट से हुआ और उससे प्रेरित होकर वह काफ़ी ज़्यादा बौद्धिक चिंतन की ओर प्रवृत्त हुआ। 1860 में वह अनुसंधान यानी कि रिसर्च में स्टडी कार्य करने के लिए बेलियोल महाविद्यालय से उसको फेलो चुना गया, यानी कि उसको स्कॉलरशिप मिली। इसके बाद 1866 में वो ट्यूटर के पद पर वहीं पर नियुक्त किया गया। इस पद पर वह 1875 तक बना रहा, यानी कि उसने ट्यूटर का जो काम किया था वो 1875 तक किया। इसके बाद 1878 में कि 1878 में उसे मोरल फिलोसफी का प्रोफेसर बना दिया और इस पद पर वो हम मतलब मृत्यु तक मृत्यु तक वो बना रहा, यानी कि जब तक उसकी डेथ नहीं हुई तब तक वो उस पद पर काम करता रहा, ठीक है। और 1882 में सिर्फ 46 की उम्र में ही उसका देहासन हो गया। तो काफ़ी कम उम्र में उसने काफ़ी बड़ी बड़ी अचीवमेंट ली। और और इस बीच में हम देखेंगे कि तीन हाँ चार टाइप की ऐसी उन्होंने अपनी बुक भी पब्लिश कर दी थी। ये बात अलग है कि वो जब तक ज़िंदा रहे तब तक तो वो उनको प्रकाशित नहीं किया गया था, उनको पब्लिश नहीं किया था, लेकिन हाँ उनके मरने के बाद में उनके जो शिष्य थे उन्होंने उसकी जो बुक्स थी उन सबको पब्लिश कराया। तो आगे इस लेक्चर में हम बात करेंगे उनके कौन से ऐसे चार बुक्स थी जो काफ़ी फेमस है, जो ग्रंथ थे काफ़ी फेमस है, उनमें से दो तो बहुत ही ज़्यादा फेमस जिनकी वजह से वर्ल्ड फेमस उनको बना दिया गया। तो अब बात कर लेते हैं इनके कुछ ग्रंथ के बारे में, यानी कि इनकी कुछ कृतियों के बारे में। ग्री जैसे कि हमने बताया कि ग्रीन की जो भी बुक्स थी वो उनके जीते जी तो वो पब्लिश नहीं कर पाए थे, लेकिन उनके एक शिष्य थे नेटलशिप, उन्होंने उनके पूरी बुक्स जो उन्होंने लिखी थी उसको पब्लिश कराने में अपना योगदान दिया, ठीक है। तो यहाँ पर पहला है जैसे prolegomena to ethics, दूसरी है four lectures on the English revolution, तीसरी है lectures on the liberal legislation and freedom of contract, and last और फोर्थ है lectures on the principle of political obligation. ये लास्ट की जो दो है lectures on the liberal legislation and freedom of contract और lectures on the principle of political obligation, ये दोनों काफ़ी ज़्यादा फेमस, बाकी भी फेमस है लेकिन इन दो की ये दो बाकी की कंपैरिजन में और ज़्यादा फेमस हो गई। तो ये उनकी चार ऐसी बुक्स थी जो कि उनके जीते जी तो पब्लिश नहीं हो पाए, लेकिन उनके जो शिष्य नेटलशिप थे उनके द्वारा बाद में उसको पब्लिश किया गया। अब बात करते हैं intellectual main spring of Green. Intellectual main spring of Green यानी ग्रीन के वैचारिक प्रेरणा स्रोत कौन थे। अब ग्रीन जो भी सोचता है, जो भी करता है, जो भी उन्होंने किताबें लिखी, ठीक है, और वो राज्य के बारे में क्या बात करता है, वो पनिशमेंट को लेकर के क्या बात करता है, उसकी मॉरलिटी का क्या बैलेंस है, उसका सबसे ज़्यादा प्रभाव भाई यहाँ पर हम देखने को मिलता है। चार सोर्स उसके बताए हैं। पहला है प्लेटो और अरिस्टोटल से वो बहुत ही ज़्यादा प्रभावित था, क्योंकि भाई प्लेटो और अरिस्टोटल के बारे में जब उसने बहुत ज़्यादा डीपेस्ट स्टडी की तो उससे ज़्यादा प्रभाव उसके जीवन पर पड़ा। जैसा जैसा उन्होंने अपने जीवन में राज्य को लेकर के, अपने विचारों को लेकर के जो भी चीज़ें थी उसका पूरा का पूरा मतलब उसके जीवन पे इतना गहरा प्रभाव पड़ा कि ग्रीन आ, उनका बहुत बड़ा समर्थक बन गया। दूसरा उनका सोर्स था जो उसके मतलब जो भी ग्रीन के अंदर विचार थे वो कहाँ से आए, तो ये पहला स्रोत था प्लेटो और अरिस्टोटल से। दूसरा था रूसो का दर्शन। तो रूसो के दर्शन में उन्होंने स्वतंत्रता वाला जो कॉन्सेप्ट था वो उन्होंने वहाँ पे पढ़ा कि हर व्यक्ति को एक नैतिक स्वतंत्रता प्राप्त होनी चाहिए। यहाँ से वो काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुए, उनके विचारों को यहीं से बहुत ज़्यादा प्रभावित रूसो ने किया, ठीक है। यानी कि थॉमस हिल ग्रीन ने आ, सब कुछ तो नहीं, लेकिन जो चीज़ें उसे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई फिलोसफर की, वहीं से उन्हें वो चीज़ अडोप्ट करती चली गई, वो वहीं से उन्होंने वो चीज़ अडॉप्ट कर ली। इसके बाद तीसरा जो सोर्स था वो था जर्मन आदर्शवाद, और जर्मन आदर्शवाद से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित रहा। फोर्थ उन्होंने बताया है जो सबसे अंतिम सोर्स यानी कि लास्ट सोर्स माना जाता है, वो विभिन्न समस्याओं के प्रति जो नॉन कन्फर्मिस्ट जो परंपरा विरोधी हैं उसको अपनाया अपनाया गया दृष्टिकोण है। यानी कि वो सोसाइटी में जितनी भी कुरीतियाँ जैसे मद्यपान हो गया, जुआ, घुड़दौड़ आदि इस पर प्रतिबंध लगाने के बहुत बड़े समर्थक थे। मतलब ग्रीन नहीं चाहते थे कि जितनी भी ये कुरीतियाँ हैं ये स्टेट में किसी भी सिटीजन्स के द्वारा की जाए। तो यहाँ पर मतलब ये चार स्रोत है जिनके आधार पर उनके विचारों को प्रभावित किया गया। तो यहाँ पे ये चार ऐसे स्रोत हैं जिनके आधार पर ग्रीन का पूरा विचार का जो पूरा समंदर है वो यहाँ से स्टार्ट होता है, ठीक है। उन्होंने प्लेटो अरिस्टोटल को स्टडी किया, उन्होंने रूसो को स्टडी किया, सारी चीज़ें नहीं अडोप्ट की, लेकिन हाँ कुछ चीज़ें जो बहुत ही ज़्यादा प्रभावित उन्होंने की और जर्मन आइडियलिज्म को उन्होंने स्टडी किया, वहाँ से बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए। और लास्ट में आ, मतलब अपने ही जीवन से या अपनी जीवन से जुड़ी हुई जो भी समस्या है वहाँ से उन्होंने बहुत कुछ सीखा। तो ये सारी चीज़ें हमें बताती है कि ग्रीन के विचार किस तरीके से डेवलप हुए हैं, किस आधार पर डेवलप हुए हैं। अब बात करेंगे ग्रीन की स्वतंत्रता संबंधी धारणा, ठीक है, क्योंकि उन्होंने रूसो को पढ़ा था, जैसे कि हमने अभी डिस्कस किया, उन्होंने रूसो को बहुत डीपेस्ट अध्ययन किया, जहाँ पर उन्होंने रूसो के द्वारा बताई गई एक्चुअल विल और जो विल के बारे में मतलब उन्होंने बताया उससे ज़्यादा मतलब काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुए। तो वो क्या बताते हैं कि ग्रीन जो है वो स्वतंत्रता को शाश्वत और ईश्वरीय अंश से बिल्कुल मानव आत्मा के लिए आवश्यक गुण बताता है, ठीक है, कि भाई ये तो ऑटोमेटिकली नेचुरल रूप से हम लोगों को मिली हुई है। यह स्वतंत्रता ही अधिकारों को जन्म देती है, यानी कि जो हमारी लिबर्टी है वही हमारे राइट्स को डेवलप करती है और राइट्स की मदर भी है, फाउंडर ऑफ राइट्स भी उन्होंने इसी को बोला है, यानी कि फ्रीडम को बोला है। आगे हम बात करते हैं कि वेरियस काइंड ऑफ लिबर्टी, तो लिबर्टी यानी कि फ्रीडम को उसने दो भागों में डिवाइड किया है, एक आंतरिक है और बाह्य, यानी कि एक इंटरनल है और एक है एक्सटर्नल। इंटरनल का मतलब होता है हम अंदर ही अंदर जिस चीज़ों से घिरे हुए होते हैं, लोभ लालच, उनसे जब हम फ्री हो जाते हैं तो वो क्या होती है, वो आंतरिक स्वतंत्रता, यानी कि हमारे अंदर जो चीज़ें चल रही होती हैं कि हमें ये भी चाहिए हमें वो भी चाहिए, उससे जब हम जो हमारी वासनाएं होती हैं उनसे जब हम फ्री हो जाते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, आंतरिक स्वतंत्रता बोलते हैं। बाह्य स्वतंत्रता का मतलब वही है जो राजनीति शास्त्र से रिलेटेड है। इसका अर्थ है कि ऐसी बाह्य परिस्थितियों से निर्माण है जिसका प्रयोग करके व्यक्ति अपने वास्तविक हित के कार्यों को करने में स्वतंत्र होता है, यानी कि वो अपने लिए जो उसे ठीक लगता है उसे वो कर सकता हो, उसको मतलब कोई भी व्यक्ति आकर के उसमें इंटरफेयर ना करे, तो इस तरह की जो चीज़ें होती है वो एक्सटर्नल लिबर्टी के अंतर्गत आती है। I hope से यहाँ तक चीज़ें क्लियर आउट होगी। फिर भी अगर कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग ज़रूर बता सकते हैं। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे ग्रीन के अधिकार संबंधी धारणा के बारे में, यानी कि ग्रीन कंसेप्ट ऑफ राइट्स, कि ग्रीन राइट्स को लेकर के, इनके अधिकार को लेकर के क्या बात कहता है। देखिए वो कहता है कि किसी भी व्यक्ति को समाज कल्याण को महत्वपूर्ण बनाने वाले समाज का सदस्य होने के नाते प्राप्त जितने भी उसको राइट्स है, अधिकार है, उसके अलावा दूसरे कोई अधिकार प्राप्त नहीं है, ठीक है। यानी कि कोई भी व्यक्ति, भाई ग्रीन यहाँ पे स्पष्ट करते हुए कहता है, क्लैरिफाई करते हुए कहता है कि कोई भी व्यक्ति वेलफेयर सोसाइटी को महत्वपूर्ण बनाने के लिए जो भी उसको प्राप्त होते हैं अधिकार, वो उसके आ, उससे कोई दूसरा अधिकार उसको, मतलब मैं नहीं मानता कि उससे दूसरा अधिकार उसको मिलना चाहिए। जो प्राकृतिक अधिकार है, जो प्राकृतिक स्थिति में अधिकार जो उसको मिले हुए होते हैं, वो अधिकारों के बिल्कुल विपरीत है। ठीक है, नेचुरल राइट्स हमको, हम एक्चुअल में उसको राइट्स नहीं बोलेंगे, ऐसा ग्रीन यहाँ पर अपने अपने शब्दों में कहते हैं कि natural rights is not a actual rights. ठीक है, एक्चुअल राइट्स तो वही होता है कि जो समाज को कल्याण की स्थिति में लाने के लिए जो भी हमें अधिकार मिले और हम उन अधिकारों का प्रयोग कर रहे होते हैं तो वही एक्चुअल में राइट्स होते हैं। ठीक है, बाकी हम नेचुरल राइट्स को इससे रिलेट नहीं करते हैं, ये ग्रीन के ऐसे विचार हैं। ठीक, नेक्स्ट हम बात करेंगे ग्रीन की प्राकृतिक कानून संबंधी कुछ कॉन्सेप्ट के बारे में, green concept of natural law. तो नेचुरल लॉ को लेकर के वो बोलते हैं कि वे जो प्राकृतिक हैं उनका पालन मनुष्य को एक नैतिक प्राणी होने के नाते करना चाहिए। ठीक है, उनका स्वरूप चाहे कैसा, उनका स्ट्रक्चर, उनका नेचर चाहे कैसा भी हो। वो कहते हैं कि जो प्राकृतिक कानून है वो प्रकृति पर नहीं बल्कि नेचर पर नहीं, सामाजिक विवेक पर आधारित होते हैं। कि जो नेचुरल लॉ है वो हमारी स्थिति पर डिपेंड करता है कि हम उसे किस तरीके से सपोर्ट करते हैं, किस तरीके से उसको फॉलो करते हैं और बैलेंस में लेकर के चलते हैं। ठीक है, तो ये हमारी मॉरल वैल्यू पर डिपेंड करता है कि जो भी नेचुरल लॉ है उनको हम कैसे फॉलो कर रहे हैं, वो एक सामाजिक स्थिति क्रिएट करता है। और ये जो सब पूरा का पूरा बैलेंस बनता है ये सामाजिक विवेक पर यानी कि सोसाइटी की अंडरस्टैंडिंग पर ही बनता है, उसी से ये क्रिएट होता है। उनका लक्ष्य सामाजिक हित की प्राप्ति होता है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं right to resist the state, यानी कि राज्य का प्रतिरोध करने का अधिकार। ग्रीन यहाँ पे कहते हैं कि हर एक इंसान को राज्य के आ, मतलब अधीन नहीं, लेकिन हाँ जो राज्य कानून बनाते हैं उनको फॉलो करना चाहिए। जो वहाँ पर सिस्टम है, जो वहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटिव जो पॉलिटिकल सिस्टम है, जिस तरीके से गवर्नमेंट वो क्रिएट करती है, रूल्स क्रिएट करती है, उनको फॉलो करना चाहिए। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि वो कानून जनता के हित में या सोसाइटी के हित में नहीं होते, तो ऐसे समय में उनका विरोध करना वहाँ पर आ, मतलब इम्पोर्टेंट होता है। तो ये मतलब लोगों को अवेयर करने वाली बात वो कहते हैं कि हमेशा राज्य के अधीन नहीं रहना चाहिए कि जब भी जो भी सिचुएशन हो, कैसी भी सिचुएशन हो, तो राज्य आपके लिए हमेशा एक वैल्यूबल जो लॉ है वो ही क्रिएट करेगा, आपकी परिस्थिति के अनुसार क्रिएट करेगा। नहीं, कभी-कभी ऐसा होता है कि राज्य आपके अगेंस्ट जाकर भी चीज़ें कर रहा होता है लेकिन आप नहीं बोल रहे होते। तो ग्रीन का कहने का मतलब ये है कि हमें कभी-कभी ऐसी सिचुएशन अगर आए तो हमें राज्य के राज्य का प्रतिरोध भी करना चाहिए, उसके अगेंस्ट भी कुछ बातों को लेकर के खड़ा होना चाहिए। नेक्स्ट हम बात करेंगे ग्रीन के दंड विषयक विचार के बारे में कि Green's thought of punishment. Punishment को लेकर के ग्रीन क्या कहता है कि अगर कोई व्यक्ति अन्य व्यक्ति के उचित अधिकारों का हनन करता है तो राज्य को दंड देने के माध्यम से उस व्यक्ति की स्वतंत्रता में इंटरफेयर करना जरूरी है। कहने का मतलब ये है कि अगर कोई भी व्यक्ति किसी अदर व्यक्ति की राइट्स को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करता है या आपकी लाइफ में इंटरफेयर करने की कोशिश करता है, तो वहाँ पर स्टेट के स्टेट की ये ड्यूटीज़ प्रायोरिटीज़ बन जाती है कि भाई ऐसे लोगों को पकड़ो और ऐसे लोगों की जो स्वतंत्रता है, जो लिबर्टी है, जो बेवजह उस लिबर्टी का गलत फ़ायदा उठाते हैं, उसमें इंटरफेयर करके उसको कंट्रोल करो। ठीक है, तो और उसको अगर वो कुछ बहुत ज़्यादा गलत कर रहा है तो उसको फिर वहाँ पे पनिश करो। ठीक, यहाँ तक कि उसकी जो लिबर्टी है, फ्रीडम है, अगर उसे कंट्रोल कर लिया जाए, उसे रोक दिया जाए, तो वो उसका सबसे बड़ा दंड होता है। ठीक, तो यहाँ पर पनिशमेंट को लेकर के ग्रीन के कुछ इस तरीके के विचार हैं। ये जी यहाँ तक चीज़ें कंप्लीट होती है और फिर भी अगर भाई थॉमस हिल ग्रीन से रिलेटेड जो भी हमने यहाँ पे डिस्कस किया, अगर कोई भी ऐसी कंसेप्ट है, कोई भी ऐसा टॉपिक है जो समझ में नहीं है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग ज़रूर बता सकते हो। सो मेक श्योर आज का वीडियो लेक्चर आपको काफ़ी तक हेल्प करेगा। आपको पसंद है तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe, bell icon को प्रेस जरूर कर लेना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। बाकी भाई आपको पता है डिस्क्रिप्शन में काफ़ी सारा लिंक है, जा करके उसे देख सकते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट यानी कि सारे वीडियोस के जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं, सिलेबस, उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। कुछ प्लेलिस्ट के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, सोशल मीडिया हैंडल्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जाकर के चेकआउट करो। सो मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ में नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।